केंद्रीय मंत्रिमंडल का कल विस्तार हुआ और इसमें 43 मंत्रियों को शपथ दिलाई गई। इसमें JDU के RCP Singh का नाम भी शामिल था। वह अकेले JDU सांसद हैं जिन्हें मंत्रिमंडल में जगह दी गई। पटना में उनके स्वागत के लिए बैनर पोस्टर लगा दिए गए हैं, लेकिन Nitish Kumar खुश नजर नहीं आ रहे। तो क्यों RCP Singh से नाराज है Nitish Kumar? देखिए ये रिपोर्ट।
JDU सांसद RCP Singh modi मंत्रिमंडल में कैबिनेट मंत्री बनाए गए हैं। उन्हें इस्पात मंत्रालय दिया गया है। मंत्री बनने के बाद से ही RCP Singh को बधाइयाँ मिल रही हैं, लेकिन JDU के शीर्ष नेताओं ने अभी तक RCP Singh को बधाई नहीं दी है। इनमें सबसे प्रमुख नाम है बिहार के सीएम Nitish Kumar का। दावा किया जा रहा है कि एक मंत्री पद से Nitish Kumar नाराज हैं। जब Nitish Kumar से पूछा गया कि 2019 में एक मंत्री पद के ऑफर को उन्होंने स्वीकार नहीं किया था, तो दो साल में ऐसा क्या हो गया जो JDU एक मंत्री पद के लिए तैयार हो गया, तो नीतीश का जवाब था कि 2019 में मैं JDU का अध्यक्ष था और मैंने फैसला किया था कि एक मंत्री पद JDU को स्वीकार नहीं है, हम सिर्फ सांकेतिक प्रतिनिधित्व स्वीकार नहीं करेंगे। आज अध्यक्ष मैं नहीं RCP Singh हैं और वो ही फैसला ले सकते हैं। नीतीश ने साफ कर दिया कि modi कैबिनेट में मिली एक सीट का ऑफर उनके सामने आता तो उनका फैसला पहले वाला ही होता और वो इसे स्वीकार नहीं करते। और जब RCP Singh ने बीजेपी के ऑफर को स्वीकार किया तो Nitish Kumar RCP Singh से नाराज बताए जा रहे हैं। RCP Singh को मंत्री बनने के बाद अभी तक Nitish Kumar ने उन्हें बधाई नहीं दी है। Nitish Kumar की नाराजगी की बड़ी वजह लल्लन सिंह को लेकर है, जिन्हें वो केंद्र में मंत्री बनवाना चाहते थे। नीतीश को लगता है कि RCP Singh ने बीजेपी के साथ डील करते समय पार्टी का पक्ष मजबूती से नहीं रखा। JDU की ओर से चार मंत्री पद मांगे गए थे और दो से कम पर JDU किसी भी सूरत में तैयार नहीं थी, लेकिन RCP Singh एक सीट के लिए ही तैयार हो गए। सवाल बिहार में सरकार चलाने का है, इसीलिए नीतीश अपनी नाराजगी को सार्वजनिक रूप से प्रदर्शित नहीं कर रहे हैं, लेकिन संकेत में उन्होंने बता दिया है कि RCP Singh का फैसला पूरी तरह से गलत था। दूसरी ओर Nitish Kumar को घेरने का मौका देख रही RJD को मौका मिल गया है। RJD के प्रवक्ता Mrityunjay Tiwari ने कहा, 2019 और 2021 के बीच ऐसा क्या बदल गया है कि Nitish Kumar, जो तब एक प्रतीकात्मक मंत्री पद को स्वीकार करने से इनकार कर दिया था, अब इसके लिए सहमत हो गए हैं। Nitish Kumar ने बीजेपी के सामने पूरी तरह से घुटने टेक दिए हैं। dblive की रिपोर्ट।